हारु फिक्स सैंसंग एस डूस ट्री डिस्प्ले नॉट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों सवागर अब सभी का तिक राच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैंसंग के डिवाइस पर अप नहीं हो रहा है तो आपको केसे फिक्स करना होगा मैं आपको कुछ सॉलुशन बताऊंगा इसके रिगार्डिंग पर ठीक है आपका प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ पर सॉल्फ हो सकते है अगर यह सौफ़वेर के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो जब भी दोस्तों यह चीज़ का प्रॉब्लम आ जाते है आपकी दिवाइस पर तो दोस्तों यह हाड़वेर के वज़ज़ से आते है यहाँ फिर सौफ़वेर के वज़ज़ से ठीक है तो दोनों में से दोस्तों कोई भी प्रॉब्लम आपको यहाँ पर हो रहा होगा अगर आपके स्क्रीन व उसके बाद भी दोस्तों हाडवेर का इश्यू हो सकते हैं ठीक है तो जानने के लिए आपको वीडियो पुरा देखना है और वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सबस्क्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करना है और अगर आप आनलाइन पेसा कामाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लिम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं चले दोस्तो आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पे आपको करना क्या है अगर ऐसा कुछ भी प्रॉब्लिम आ जाते हैं आपका जो केस है दोस्तो उसको देखिए ठीक है आपका जो बेक कवर है उसको रिमूफ कर दीजे और सारे साथ में दोस्त सबस्तिकर्स उन सबकिकर्स तो उन सबको आप डेखिए अपने स्क्रीन से और इस क्रीन को थोड़ा साफ करके देखिए कैस में यही रिजिंस रहते है बेसिकर बेसिक सालूशनजियर्व से इसके आपका दूस्त में करता तो आपका सुवम स्वायाया तेकिए प्रॉब्लि ठीक है अगर problem solve नहीं हो रहा है तो दोस्तों आप जाए सेटिंग पर अपना storage चेक करें ठीक है अगर आपका storage दोस्तों completely consume हो चुका है storage full है तो storage को 40% या 30% आप फ्री आप करें storage clean up करने के बाद दोस्तों applications चेक किजिए अगर कोई भी bad application से जैसे application यहाँ पर कोई भी unknown website से install किया हुआ application तो उनको भी आप delete करें अगर बहुत सारे application से तो उनको भी आप delete करें अगर unused है तो थोड़ा सा mobile को free up करके देखिए ठीक है कई वर दोस्तों क्या होते मोबाइल लेक करते है फूल हो जाने के बाद तो लगते हैं यहाँ पर डिस्प्रेय और टाच का इश्यू है ठीक है लेकिन एसा नहीं होते वह लेगिंग का इश्यू होते और हैंग होने के वज़़े से इसा प्रोब्लिम होते तो आप एक बाद जरूरी है ट्राय करके देखिए अगर इससे काम बन जाता है तो ठीक है दोस्तों about phone पर जाके आपको built number यहाँ पर मिल जाएगा ठीक है software information के अंदर पर तो built number पर आपको साथ बार क्लिक करना है उसके बाद mobile pattern आपको भर देना है और यह developer enabled हो चुका है ठीक है अभी developer option कहा पर है हमें वह search करना है तो last पर आपको मिल जाएगा तो उसमें जाए enable होना चाहिए आपका developer option तो यहाँ पर हमें search करना है pointer location तो चलिए थोरा सा नीचे जाके search करते है pointer location ओके तो यहाँ पर है अभी दोस्तों आपको क्या करना है screen पे आप slide करके देखे ठीक है इस तरह के से आपको draw करके देखना है screen पर अगर touch आपका काम नहीं करते तो touch running पर नहीं होगा अगर आपका touch इसी बीच में ठीक है problem करते तो touch जो है इस तरह के से यहाँ पर remove होके दुबारा से new touch करने सुरू हो जाएगा ठीक है तो आपको पता लग जाएगा कि इस area में आपका screen पे touch problem है ठीक है यह touch issue है या फिर क्या problem में आपको यहीं से पता लग जाएगा अगर आपका जो है यहाँ पर touch का issue आ जाते तो touch काफी जारा मीस होगा तो आप क्या कर सकते है ताच को change भी कर सकते है या फिर display चेक करवा सकते है किसी भी technician के पास जाके ठीक है तो इस तरह के से भी दोस्तों कई बार हम चेक कर सकते है सारी साथ दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है software update करना है software update करने से दोस्तों आपके mobile पर काफी जारा improvement हो जाते है जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ भी है चेक करके देखे दोस्तों इससे काफी आपको फाइदा होगा और आपका problems भी यहाँ पर सॉल्फ हो जाएगा ठीक है तो इस तरह के से आप अपने problem को fix कर सकते बाई एनी चांस अगर problem सॉल्फ ना हो तो जाके ही आप अपने mobile को factory reset करे उसके लिए दोस्तों आपको क्या करन है general management पर जाना है reset पर क्लिक करना है और factory data reset पर क्लिक करते हुए आपको reset पर डबाके mobile password भर देना है और reset कर देना है ठीक है अगर उसके बाद भी same problem ही है तो आप किसी भी technician के पास या फिर service पर जाके fix कर सकते वाइरिंग का issue हो सकते मा रबोट problem हो सकते display खराब हो गया होगा ठीक है कुछ भी problem यहाँ पर हो सकते तो वह चेक करने के बाद आपको पता चलेगा ठीक है उनके पास एक मीटर होते हैं उससे चेक करते तो उससे ही पता चलेगा तो इस तरह किसे दोस्तों display screen touch problem हामें fix करना होते हैं उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसने होगा टेंक् P llevar बार प्तार करते हैं यह वीडियो पता हैं आपको टेंक्षध करते हैं इससे ही उनके पिर मुप पताफा ऑवमेश दससे ही वे तो उनके पता चलेगा गवादीशिवा फिग्वीयो औराखे हुछ ऑटते हैं जया मुझ करते हैं लादार का लाधे हैं नहां।